सबसे पहले है वेरीबल सो एक सेंट्रल आइडिया जो रिसर्च में जो वह कॉंसेप्ट है वेरीबल्स का वेरीबल्स का वेरीबल्स यह वह टेक्टर्स इद्टिट्टिव्य वेरी कर सकते हैं और यूस्ट होते हैं अन्दिट्र अग्रण यह को अग्याता है जिनको मेंजर जा सकता है नुमेरिकली जिसके एज पर प्रोडक्शन यूनिट्स और इन वेरीबल्स पेंवाइबल्स में शांइल है यह नुमेरिकल वैल्यूस और फर्दर डिवाइट के जा सकता है डिस्क्रीट या और कंटीनियोस के अंतर दुसी तरफ वालिटेटिव या फिर नुमेरिकल वैरिबल होते हैं यह रिप्रेजेंट कते हैं केटेगरी यह वालिटीज इसमें इंक्लूड है जेंडर रिलीजन औ फिर फिर नुमेरिक इसपेक्ट अफिर टॉब हो सकते हैं के इसके अप्लेटेट वैरिबल के उपर डिपेंडेंट वैरिबल जो होते हैं वह आउटकम है रिसपॉंस चाहिस जो कि मीजर्ड है और उसके बात हैं कि घृतन के वह उसका रिभल टॉटानीगन करने को उनके र करने data एनलाइस करने result अग्समाइन करते हुए वेरिशंज बेरिशन वेरिबल्स के अंदर और उनके रिलेश्शिप रिशेचरस जिए वो हासल कर सकते हैं कर सकते हैं प्रेटिक्षिन ड्रो कर सकते हैं चन्कलूजन पर ना के बारे में जोके स्टेडि कर रहे हैं तरह आप सो वेरिबल यह कोई को नहीं वेल्यू एक सटेंग वेंज के अंदर और इनको डिवाइड के जा सकता है अप्रेक्शन से यह डेसिमल के अंदर दुस्ति तर्फ डिसकुंटिनियूस वेरिबल वो हते हैं जिनका जो के फ्रेक्शनल यह डेसिमल वेल्यू नहीं होती और ये ओफन रिप्रेजेंट के जाता है डिसकरी इस्क्रीफ या ब्ल्यू से और यह वेरिबल जो जाने भी चाते हैं की एंदर या उनकर टेसिमल वेल्यूस और अपर डिसकुंटिनियूस ब्ल्यूस जो हते हैं कि हैव डिस्टिंक्त और सपरेट यह वेल्यूस के अंदर इनको फदता सकता है हैEM इसको रेक्रेंट किया दाइए है है इन हो रहा है है श्च होति हैसे अंछी रेक्रेसेंट से दुस्क और अधिस आ रहा इंडिनलग्र डिनवल्व करता डिनलग्साइब वल्ट के देने. शोन रिंठेल कि अधिस्कों बहुता है नीजाय है. यो मरनेशाप्तasında बिलनी मेकल्ट रिंठेल के लिए और अगुषी था इंसुन्निम्हाना, जरी हो स्टाइस्टिस्टिकल अनलिसे सचर्स का ऐम होता है कि डितर्माइन करेंगे कैसे चेंजिस ड्वू इंडबेंडेंट वैरियबल में result in the variation of dependent variable and they seek to establish a cause or effect relationship or determine the extent to which the independent variable explain or account for the observed variance in the dependent variable statistical method regression analysis commonly used to assess the relationship independent or dependent variable and analyze data collected researches quantify extent of the influence association variables explaining x and y variable so x presume cause y presume effect x stimulus y response x predicted from y predicted to x antecedent y consequence x manipulated y measured outcome so moderating variable moderating variable influence or modify strength or direction relationship independent or dependent variable act as a condition or contingency effect or original relationship so example given is library facility x is believed to have a strong relationship strong relationship from the time the performance is student y so relationship is contingent upon another variable which is contingent upon another variable which is called interest on inclination which is called the original relationship so the moderating variable interest on inclination student student and and student and student करने के लिए का होता है फ्कुर्व रेंचियों का ऍमें स्कूर्स को सब्सक्राइब Daddy यह कर तुछ में तो की उसकता है दूसे तब अघ्र और अंडेस्टेंडिंग कॉंप्लेक्शिटीज की एंड नॉंसिस इंवॉल्व इन रिलेशेशिप जो कहे है लाइबरी फैसलिटी और स्टुडेंट की पर्फॉर्मस के दर्मियान वह एनलाइज कर सकते हैं कि कैसे प्रेजेंस या एपसेंस जो है कर सकते हैं किस तरह वह वह कर सकता है अक्रॉस डिफेंट गूरॉप्स या कॉंटेक्स बॉस्ट है स्रों इंटर्वीणिंग वैरियेबल कोच केसिस कहनता है जो रिशेशिप है वैरिबल के तर्मियान उसमें शामिल हो सकता है कि तेंपर एस्पेक्टिपेंट इनदिपेंडेंड़िबल का डिपेंड वैरियेबल की अपर चाहिए जो कर ओवर टायम this can be conceptualized as a surface between time when the four starts influencing the dv the time factor can be considered as a function of the four so extraneous variable confounding factors extraneous variables that have the potential to influence the relationship independent variable x or dependent variable y these factors are not of primary interest in this study but can introduce to introduce to the bias or distortion observed relationship so responsibility to identify and account for confounding factor in order to isolate the true relationship between x and y so to determine the determination determination whether variable classified as an independent variable x a dependent variable by a moderating variable or intervening variable ultimately made by a researcher और यह classification जो है वो है और not inherent properties of the variable themselves but rather conceptual distinction जो के बनाई जाती है purpose के लिए understanding के और analyze करना relationship variables के तर्मियान so relationship of variables in the context of research जो relationship है variables के तर्मियान उसको अक्सर express के जाता है in the form of proposition और hypothesis proposition एक statement जो के डिस्क्राइब करता है theoretical या logical relationship variables के तर्मियान और या articulate करता है expected association effect या पर pattern जो है variables के तर्मियान जो के बेस करता है prior knowledge या फिर theory तो यह थी आज की वीडियो आपको अगर इस बार में कोई question ने नीचे comment कीजिए इसके ने कोई mistake दिखा रहे है वह जब highlight कीजिए फाइल्स आप नीचे description box में देएकर link से हासल कर सकते हैं लेकिन आगर आपको link ने दिखाए तो इसके मिचे comment कीजिए और इस पूरी सीरीस को देखने के ले इस चैनल को subscribe कीजिए bell icon को पर click कीजिए thanks for watching this video and best of luck for your exams